Morning everyone. Ruchi Thakur, Sangeeta Meena, Sita Negi and Anita Verma, Sunita, सबको गुड मॉर्निंग। मेरी आवाज ठीक आ रही है सबको?
Yes sir.
Okay, good morning Yamini. आज का जो टॉपिक है देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक टॉपिक आपके लिए ये रहने वाला है। एंड इसमें हमने क्या-क्या चीजें रखी हैं, तो इसमें देखिए मुख्य बात क्या है आपकी, पहली चीज तो याद रख लेना है हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप। वैसे जो ये आपका बोली है, मानक भाषा है एंड राष्ट्रभाषा और संपर्क भाषा, ये इतने ज्यादा जरूरी यहाँ से नहीं है और ना ही यहाँ से कभी आपको प्रश्न भी ज्यादा पूछा गया है। ठीक है, इनके बारे में सामान्य सी जानकारी आपको होना जरूरी है कि क्या-क्या चीजें होती हैं, आपकी बोली क्या होता है, मानक भाषा, ठीक है, राजभाषा, ठीक है, राजभाषा यहां से प्रश्न आपको डेफिनेटली बनता है। पहली चीज तो आपको याद रख लेना है कि राजभाषा में क्या-क्या चीजें आपको रहने वाली हैं। जैसे इसमें राजभाषा का अर्थ आपको पूछ लेते हैं, ठीक है, भारतवर्ष में राज, भारतीय जो राजभाषा रही वो क्या रही, और Rajbhasha hindi में हिंदी के जो प्रयोग की प्रगति रही वो कैसे हुई। फिर यहाँ पर आपको याद रख लेना है राजभाषा में ही हमारी जो संवैधानिक स्थिति है कि संविधान में कब इसे राजभाषा का दर्जा दिया गया, ठीक है, ये जो सारी चीजें हैं ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ आपको याद रख लेना है कि राजभाषा से संबंधित कौन-कौन से उपबंध हैं, ठीक है, इनको भी आप याद रखते हैं। ये सारे टॉपिक जो हैं इसमें समाहित हो जाते हैं। तो इसमें सबसे पहला जो टॉपिक हम आज देखेंगे वो है Rajbhasha hindi के प्रयोग की प्रगति, कि कैसे कैसे इसके प्रयोग को जो हम, हम गतिशीलता मिली है ना। यहां से आप लास्ट टाइम देखेंगे एक प्रश्न पूछा गया था, लास्ट टाइम नहीं शायद जो हमने पेपर डिस्कस भी किया था उसमें भी एक प्रश्न यहाँ पर आया हुआ था। यहाँ से वो हम देखेंगे कि कैसे आएगा और यहाँ से कैसे प्रश्न अब आगे आने वाले पेपर में आपके लिए बन सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले है देखिए राजभाषा। अब राजभाषा से क्या क-, मतलब होता है, सिंपल सा मतलब है कि हमारे जो राजकीय कार्यों की भाषा रहती है उसे ही हम क्या कहते हैं, राजभाषा कहते हैं। राज कार्य, राज हुआ मतलब शासन और कार्य हुआ मतलब भाषा हुआ आपका भाषा। ठीक है, शासकीय जो भाषा रहती है वही क्या है आपका, वही आपका राजभाषा है। ठीक है, इसको ध्यान रख लेना है। तो पहली चीज है यहां पर संविधान द्वारा सरकारी कामकाज, प्रशासन एवं संसद और विधानमंडलों तथा न्यायिक कार्यकलापों के लिए स्वीकृत जो भाषा रहती है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही राजभाषा कहा जाता है। इन शॉर्ट कहें कि शासकीय कार्यों के लिए प्रयुक्त होने वाली भाषा जो होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही राजभाषा कहा जाता है। तो ये तो होगी सामान्य सी जानकारी इसकी। अब बात आती है कि भारतवर्ष में अगर हम हिंदी की बात करें तो ये तीन पदों पर प्रतिष्ठित है। अब ये तीन पद कौन-कौन से हैं देखिए, एक है आपका राजभाषा, एक है राष्ट्रभाषा और एक है संपर्क भाषा। यहीं से आप राष्ट्रभाषा और संपर्क भाषा समझ जाएंगे। देखना, ज्यादा मैं इसको आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि यहां से भी आपको प्रश्न जो है वो नहीं रहने वाला है।
देखिए यहाँ पर ये क्या कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार इसे भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया है। ठीक है, अगर हम देखें राजभाषा कैसे हुई है, संविधान में इसका वर्णन है कि जो अनुच्छेद 343 है उसके अनुसार क्या है, संघ की राजभाषा क्या होगी, हिंदी होगी। ठीक है, तो ये पहली चीज हो गई, है ना। अब आता है कि अधिकतर भारतीयों के द्वारा इसका प्रयोग किए जाने के चलते इसे राष्ट्रभाषा कहा जाने लगा, लेकिन मान्यता जो है उसको नहीं है, है ना। राष्ट्रभाषा जैसा शब्द जो है हमारे संविधान में ऐसा था नहीं, ठीक है। लेकिन मांग हमेशा ये उठती रही है देखना कि हिंदी को जो है राष्ट्रभाषा बना दिया जाए, लेकिन अधिकतर भारतीयों के द्वारा इसका प्रयोग के चलते ही इसे हम क्या कहते हैं, राष्ट्रभाषा कहते हैं। और अधिकतर लोग जब बोलते हैं तो उनके द्वारा प्रयोग में लाए जाने के कारण यह भाषा क्या हुई, व्यवहारिक हुई, एक दूसरे के साथ संपर्क साधा जा रहा है इसी भाषा में, तो ये तब क्या हो जाती है, तब हो जाएगा ये आपका व्यवहारिक भाषा यानी कि संपर्क की भाषा। ठीक है, इसको आप याद रखिएगा कि ये अलग-अलग चीजें रहेंगी और इस तरीके से हम हिंदी को देखते हैं कि ये तीन पदों पर विराजमान भारतवर्ष में है, है ना। तो क्यों इसको हम मानते हैं, ये आपको ऐसे याद रख लेना है। राष्ट्रभाषा ज्यादा लोग बोल रहे हैं और ज्यादा ही लोग इसको जो है आपस में क्या कर रहे हैं, व्यवहारिकता में ला रहे हैं, तो इस वजह से ये क्या रहेगी आपकी व्यवहारिक यानी कि संपर्क भाषा भी हो जाती है। ठीक है, अब आती है हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाने की मांग पहले पहल कहां से उठी, बंगाल से हुई। ठीक है, तो ये बात भी आप यहां पर ध्यान में रखिएगा कि राष्ट्रभाषा जो है बनाए जाने चाहिए, ये किस राज्य से पहले पहल मांग उठी, बंगाल के भाग से। ठीक है, तो ये चीज आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, सामान्य सा परिचय आपको याद रख लेना है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है इसकी परिभाषा, इससे आपको वैसे ज्यादा प्रश्न तो नहीं आता है, ये तो कॉमन सी चीज है, ये आपको पता होनी चाहिए, है ना। फिर भारत में हिंदी कितने पदों पर है, ये आपके लिए काम की चीज है देखना, तीन पद हैं इसमें, राजभाषा, राष्ट्रभाषा, संपर्क भाषा। ठीक है, राजभाषा ये सब लोगों को पता ही है, 343वां अनुच्छेद है। ठीक है, कॉमन सा प्रश्न है, नहीं बनेगा। फिर आता है राजभाषा के रूप में हिंदी, इसको याद रखिएगा। यहां पर लिखा है देखिए, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास में संविधान के एक सदस्य श्री गोपाल स्वामी आयंगर, इन्होंने जो संविधान निर्मात्री सभा थी, संविधान निर्माण करने वाली जो सभा रही देखना, उसके समक्ष इन्होंने क्या किया, हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव रखा। Important, very very important question है देखना कि हिंदी को संविधान सभा के समक्ष राजभाषा बनाने का प्रस्ताव जो है वो किसने रखा, तो ये थे संविधान सभा के एक सदस्य श्री गोपाल स्वामी अयंगर। ठीक है, इन्होंने क्या बोला कि हमारी हिंदी जो है वो क्या होनी चाहिए, राजभाषा होनी चाहिए। और इस प्रस्ताव को जो है उसी दिन पूरी सहमति के साथ स्वीकार करके पारित भी कर लिया गया। तो यहां पर आपको यह ध्यान रख लेना है कि जो हमारी हिंदी को कब राजभाषा बनने का दर्जा प्राप्त हुआ, तो यहां पर 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है इसे राजभाषा बनाए जाने का प्रस्ताव रखा और इसी दिन ही पूर्ण बहुमत के साथ इसे स्वीकार भी कर लिया गया। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पर पहली चीज याद रख लेनी है कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को श्री गोपाल स्वामी अयंगर के कहने पर या इनके प्रस्ताव पर ही हमारी हिंदी को क्या मिला, अपना पूर्ण बहुमत के साथ इसे राजभाषा का दर्जा मिला। ठीक है, पहली चीज ये हो गई। दूसरा आता है देखिए कि उन्नीस सौ उनचास में एक और नाम रहा देखिए सी राजागोपालाचारी। ठीक है, सी राजागोपालाचारी, इन्होंने भारतीय संविधान सभा में नेशनल लैंग्वेज के समानांतर स्टेट लैंग्वेज शब्द का प्रयोग किया। नेशनल हुआ आपका देखिए राष्ट्र, राष्ट्रीय भाषा, ठीक है, एंड स्टेट का मतलब हुआ आपका राजभाषा। तो इसको भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब देखना ये कह रहा है कि जो राजा गोपालाचारी रहे, इन्होंने संविधान सभा में जो नेशनल लैंग्वेज थी उसके समान स्टेट लैंग्वेज शब्द का प्रयोग किया और संविधान सभा की कार्यवाही के जो हिंदी प्रारूप में है स्टेट लैंग्वेज का हिंदी अनुवाद क्या हो गया, राजभाषा किया गया। तो ऐसे भी हम मानते हैं कि यहां से भी राजभाषा शब्द जो है वो निकला। ठीक है, पहली बात तो है शब्द की, राजभाषा शब्द देखिए यहां पर सी राजा गोपालाचारी, लेकिन हिंदी को राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव रखा श्री श्री गोपाल स्वामी अयंगर। एक है गोपाल, मतलब दोनों ही गोपाल रहे देखिए, गोपाल स्वामी अयंगर और सी राजा गोपालाचारी। ठीक है, ये दो चीजें हैं, इनको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आता है देखिए राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति वर्धा। ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट देखना, वर्धा, राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति वर्धा 1936 में बनी थी ना ये। ठीक है, इसके द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस बनाने की मांग रखी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये लाइन देखना कि किसने हिंदी दिवस बनाने की मांग रखी। तो हिंदी दिवस मनाने की जो मांग रखी थी ये रखी थी राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति जो वर्धा रही है, इसने रखी थी ये मांग। ठीक है, कब रखी थी वर्धा द्वारा? 14 सितंबर। ठीक है, 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन। इस बात को याद रख लेना, देखिए ये इंपॉर्टेंट है देखना, है ना। और इस इस दिन को क्या मनाया जाए, हिंदी दिवस मनाया जाना चाहिए, और इस मांग को भी स्वीकार कर लिया गया। ठीक है, इसको भी याद रखिए कि ये वाली मांग भी जो है वो क्या हुई, ये भी मान ली गई कि ठीक है भाई, हिंदी दिवस अगर मनाना है तो उसे भी मना लिया जाए। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान ये रखनी है देखना कि जो आपका हिंदी दिवस को मनाने की बात आती है कि पहले पहल फिर हिंदी दिवस कब मनाया गया था, इसको आपने याद रख लेना है कि ये 14 सितंबर उन्नीस सौ तिरपन को मनाया गया था। अब देखिए यहाँ पर दो चीजें हैं। पहली चीज ये क्या कह रहा है कि जो आपका हिंदी को जो प्रस्ताव रखा गया था कि हिंदी क्या होनी चाहिए, हमारी राजभाषा होनी चाहिए, तो ये 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को रखा गया। लेकिन बाद में दूसरी चीज क्या रही कि यहाँ पर हिंदी दिवस कब से मनाया जाने लगा, ये उन्नीस सौ तिरपन से मनाया जाने लगा। ये चीज आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है देखना, है ना, इसको याद रखना है आपको, महत्वपूर्ण हो जाएगा ये।
ओके, तो ये हो गया आपका कौन सा प्रश्न कि जो आपका हिंदी दिवस कब से मनाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा देखना, और ऊपर वाली बात भी आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाएगी, है ना। तो हिंदी दिवस पहला पहल कब मनाया गया? चौदह सितंबर। क्यों मनाया गया? क्योंकि इसी दिन बोला गया कि ये दिन इसलिए शुभ है क्योंकि इसी दिन जो है हिंदी को हमने क्या है राजभाषा बनाने का जो दर्जा प्राप्त किया था हिंदी ने, तो इसलिए चौदह सितंबर को ही हिंदी दिवस मनाया जाना चाहिए। इसलिए फिर उन्नीस सौ तिरपन में राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति जो वर्धा रही है, ठीक है, इसका भी क्या रहा, इसका मतलब इसकी जो ये मांग थी उसको भी स्वीकार कर लिया गया। ओके, इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान में रखना था। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर इसके बाद क्या है आगे। हिंदी को राजभाषा का दर्जा चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास में और संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस एक के अनुसार दिया गया था। तीन सौ तैंतालीस का क्या कहता है देखना, तीन सौ तैंतालीस का एक भाग, पहला भाग जो कहता है वो यही कहता है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। बाकी ज्यादा विस्तार से हम आगे देखेंगे इसके बारे में जब हम सिलसिलेवार करके एक एक उपबंधों के बारे में जानेंगे। तो फिलहाल अभी आपको इतनी ही चीजें याद रख लेनी है जो कि इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, इनको आपने यहाँ पर ध्यान में रख लेना है। ये जो राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति वर्धा, इसमें उन्नीस सौ छत्तीस बताया मैंने, क्या होना चाहिए इसका, राष्ट्रीय हिंदी प्रचार समिति वर्धा उन्नीस सौ छत्तीस था ये। चलिए इसको देखना पड़ेगा एक बार फिर से, है ना, इसको देखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर इसके बाद दूसरी चीज क्या है, इसमें आपका जो महत्वपूर्ण बात आती है राष्ट्रभाषा, यहां पर है देखिए राजभाषा, सॉरी rajbhasha hindi के प्रयोग की प्रगति, कि कैसे कैसे राजभाषा जो है वो हिंदी तक पहुंचते हैं हम, ठीक है। अब देखिए यहां पर ये क्या कह रहे हैं कि संविधान लागू होने के बाद राजभाषा के प्रयोग के संबंध में कई घटनाएं घटी, जिनमें से जो प्रमुख रही ये चार। यहां से आपको प्रश्न पूछा गया था देखिए कि इन चार पांच घटनाओं को क्रमानुसार रखिए। तो सबसे पहले क्या हुआ, एक राष्ट्रपति ने एक आदेश जारी किया, ठीक है। राष्ट्रपति ने क्या आदेश जारी किया, उन्नीस सौ पचपन में राष्ट्रपति का आदेश आया। फिर उन्नीस सौ पचपन में ही राष्ट्रपति के आदेश के बाद क्या बना, एक राजभाषा आयोग बना। फिर उसके बाद संसदीय राजभाषा समिति भी बनी, ठीक है। इसको भी आपने याद रख लेना, वैसे ये उन्नीस सौ उनसठ हो जाएगा, ये यहाँ पर नहीं लिखा गया है, देखना इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ सत्तावन दोनों चीजें हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में ये बना था और संसदीय समिति ने उन्नीस सौ उनसठ में अपना जो अपना जो सिफारिशें वगैरह जो थी वो इसमें आगे इन्होंने रखी। आगे हम विस्तार से इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको यही क्रम याद रख लेना था, ठीक है। फिर उन्नीस सौ तिरसठ में क्या अपना एक राजभाषा अधिनियम बना और उन्नीस सौ अड़सठ में राजभाषा संकल्प, और राजभाषा नियम जो है वो 1976 में बना। ये सारे प्रोसेस से गुजरने के बाद जो है हमारी हिंदी जो है वो मतलब आप अपनी राजभाषा का जो उसका सफर रहा वो इन सोपानों से होकर के गुजरा, ठीक है। तो यही आपको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है। ये आपको पांडे पांडे वाली बुक में भी दिए हुए हैं, देखना जितने भी सारे ये, चाहे वो राष्ट्रपति का आदेश है, चाहे राजभाषा आयोग है, चाहे संसदीय राजभाषा समिति है, चाहे राजभाषा अधिनियम है, चाहे राजभाषा संकल्प है, या फिर आपका लास्ट वाला जो राजभाषा नियम है। पहली बात तो यही याद रखने हैं आपको। अब मेरे हिसाब से ये प्रश्न अब तो नहीं बनेगा क्योंकि लास्ट टाइम अगर आपको पूछ लिया गया है तो अब यहाँ से प्रश्न और बन सकते हैं। देखिए कैसे बन सकते हैं कि राजभाषा आयोग के अंतर्गत क्या-क्या चीजें रहती हैं एंड राजभाषा आयोग में जो आपको कौन-कौन सी चीजें जो हैं वो इसमें सुझाव क्या हैं, ठीक है, ऐसे प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। फिर संसदीय जो समिति रही है इसने कौन-कौन से सुझाव उसमें रखे, ये प्रश्न इसमें बन सकता है, ठीक है। इन चीजों को आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीजें यही होती हैं देखना UGC NET के एग्जाम में कि किस समिति में, किस अधिनियम में कौन सी बात रही, ये ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा, ठीक है। तो इसको याद रखना पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं यहाँ पर जो आपकी मुख्य बातें हैं इसमें कौन-कौन सी हैं। सबसे पहले आता है देखिए 1955 में राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने क्या किया, संविधान के प्रावधानों के अनुसार बीजी खैर की अध्यक्षता में, ठीक है, इनका नाम था बाला साहेब गंगाधर खैर, ठीक है, ये आपने याद रख लेना है, बाला साहेब गंगाधर खैर, ठीक है, इनकी अध्यक्षता में राजभाषा आयोग का गठन किया। पहली चीज यही हो गया कि राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ, 1955 में राजेंद्र प्रसाद ने संविधान के प्रावधानों के अनुसार बीजी खैर को अध्यक्ष बनाया गया। यार ऐसा भी प्रश्न आपको पूछा जा सकता है देखना कि राजभाषा का अध्यक्ष जो है, राजभाषा आयोग का अध्यक्ष, तो ये हो जाएगा बाला साहेब गंगाधर खैर, और इनकी अध्यक्षता में गठन हुआ। और ये कितने सदस्य का आयोग बना, 21 सदस्य थे इसमें, और इसने क्या किया, राजभाषा के प्रयोग के बारे में कुछ सुझाव दिए। अब ये सुझाव कौन से थे ये आपको याद होने चाहिए। अब देखना ये काम आपका है, इंपॉर्टेंट है ये चीजें देखना, इनको ध्यान में रखना पड़ेगा। अब देखिए इसमें कोई ज्यादा सुझाव तो नहीं थे, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान रख लेना है कि जो मुख्य मुख्य सुझाव इनमें रहे हैं उनको आपको जरूर याद रखना है, वहां से प्रश्न आपको बन सकता है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा कि कौन-कौन सुझाव जो हैं वो इसमें रहे। इसमें देखिए सबसे पहली चीज आपको क्या याद रख लेनी है, यहां पर पहले पहल था कि पारिभाषिक शब्दावली का निर्माण, ठीक है, ये याद रख लेना, पारिभाषिक शब्दावली, इसका निर्माण गति की तीव्र हो और अंतरराष्ट्रीय शब्दावली के शब्दावली में थोड़े थोड़े हेर फेर के साथ उसे स्वीकार किया जाना चाहिए। ठीक है, दो चीज पहले पहल ये हो गई। पहली बात तो ये थी कि पारिभाषिक जो शब्दावली है उसके निर्माण गति को क्या किया जाना चाहिए, तीव्र किया जाना चाहिए, क्योंकि अगर हम हिंदी को राजभाषा बनाएंगे तो उसकी अपनी शब्दावली भी क्या होनी चाहिए, विस्तृत होनी चाहिए। इसलिए उसने बोला कि आपका जो शब्दावली का निर्माण कार्य है वो तीव्र होना चाहिए। ठीक है, दूसरा है जो अंतर्राष्ट्रीय शब्दावली है ऑलरेडी, ठीक है, उसमें भी कुछ कुछ परिवर्तन करने के साथ वो स्वीकार्य होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि उसको हम टोटली ही नकार दें। फिर दूसरा क्या रहा इसमें सुझाव देखिए कि हिंदी क्षेत्र के जो विद्यार्थी है ना, उनको एक और भाषा, विशेषकर जो दक्षिण भारत की भाषा है, उसको जरूर सीखना चाहिए। ये इसका दूसरा सुझाव था कि भाई ठीक है, जो हिंदी क्षेत्र के विद्यार्थी हैं उनको एक और भाषा जरूर सीखनी चाहिए, खासकर दक्षिण भारत। अब यहाँ पर ये चीज आपको थोड़ी सी अजीब सी लग रही है कि दक्षिण भारत की ही भाषा क्यों सीखनी है, क्योंकि दक्षिण भारतीय जो हमारे राज्य रहे हैं देखना, ये अहिंदी भाषी राज्य थे। ठीक है, एक तो ये अंग्रेजी यहाँ पर पहले पहुंची और दूसरा आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है यहाँ की वहाँ की जो क्षेत्रीय अपनी जो भाषाएं रही हैं वो ज्यादा रही। ठीक है, तो इसके चलते ये कह रहे हैं कि ये एक तालमेल बनाने के लिए भी कि जो अहिंदी हैं वो हिंदी को सीखेंगे और यहाँ के लोग जो हैं वो दक्षिण भारत की विशेषकर जो भाषाएं रही हैं उनमें से किसी एक भाषा का वो जरूर सीखेंगे। ठीक है, तो ये भी क्या रहा, ये किसका सुझाव रहा राजभाषा आयोग का। ठीक है, कि हिंदी क्षेत्र के विद्यार्थी एक अन्य भाषा को सीखेंगे कि विशेषकर जो दक्षिण भारत की भाषा है वो उन्हें जरूर सीखनी चाहिए। ठीक है, फिर आता है यहाँ पर तीसरा सुझाव कि चौदह वर्ष तक सभी विद्यार्थियों को हिंदी का ज्ञान जो है वो करा देना चाहिए। अब देखना यहां से प्रश्न कैसे पूछेंगे आपको, यहां से प्रश्न ऐसे पूछेंगे कि 1955 में राजभाषा आयोग का जब गठन हुआ उसमें 21 सदस्य थे। पहला ये कथन है। दूसरा कथन है कि इसमें पारिभाषिक शब्दावली के निर्माण की गति और अंतर्राष्ट्रीय शब्दों को अस्वीकार करने की सुझाव दिया गया। तो ये वाला जो है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय शब्दों को अस्वीकार नहीं किया जा रहा है, उसमें थोड़े-थोड़े हेरफेर के साथ स्वीकार होगा। ऐसे प्रश्न आपको रहते हैं। तो कई बार बोलेंगे कि इसमें कौन सा गलत है, कौन सा सही है, तो दो ठीक हैं, दो गलत हैं, ऐसी चीजें आपको दिखती हैं देखना। तो इसलिए इनको आपको अब अच्छे तरीके से अपने दिमाग में, मन मस्तिष्क में बिठा के रखना है, क्योंकि ये प्रश्न आपके लिए ज्यादा जरूरी है देखना। ठीक है, इनको ध्यान रखना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब देखिए ये सिंपल है, बस इनको आपने पॉइंट वाइज लिख देना है। पहले पहले पारिभाषिक शब्दावली का निर्माण और अंतर्राष्ट्रीय शब्दावली में हेरफेर के साथ स्वीकारता। फिर हिंदी क्षेत्र के विद्यार्थी को एक अलग भाषा का भी ज्ञान होना चाहिए और अलग भाषा उसने बोल दिया स्पेसिफाई करके कि दक्षिण भारत की होनी चाहिए, that's it. ठीक है, फिर चौदह वर्ष तक के जितने भी विद्यार्थी हैं उनको हिंदी का ज्ञान कराना चाहिए। ठीक है, ये चीज भी इसमें कह रहे हैं। आगे ये क्या कहता है कि कर्मचारियों को निश्चित समय में हिंदी कार्य साधक ज्ञान प्राप्त होना चाहिए। अब ये क्या कह रहे हैं देखना कि जो कर्मचारी हैं उनको एक निश्चित समय सीमा मिल जानी चाहिए और उस समय के अंदर उनको हिंदी का ज्ञान जो है वो होना चाहिए कि वो अपना जो भी कार्यालयी चीजें हैं जहां पर वो उसको हिंदी की जरूरत पड़ेगी, तो वो एक निश्चित समय के अंदर क्या करे, एक निश्चित समय के अंदर वो क्या करे अपना ये कार्य साधक, कार्य साधक ज्ञान का मतलब होता है कि एटलीस्ट इतनी हिंदी सीख लें कि जिससे उसका जो सरकारी कार्य है या जो भी चीजें हैं वो चल पड़े, ठीक है। और इसके लिए ये कह रहे हैं कि पुरस्कार और दंड की व्यवस्था भी की जानी चाहिए। ये भी इसमें रखा गया कि अगर कोई जल्दी से सीख जाता है या फिर किसी ने कोई उत्कृष्ट कार्य कर लिया तो उसको पुरस्कार, अगर कोई नहीं कर रहा है इसमें तो ये दंड की व्यवस्था की बात भी करता था तो ये इसमें कि जो आपके सरकारी कर्मचारी हो गए। तो ये चार चीजें हैं, इसको आप याद रख लीजिए कि मुख्य मुख्य बातें क्या रही जो आपके राजभाषा आयोग के सुझावों में आती हैं। तो यहाँ पर प्रश्न ऐसे भी पूछे जा सकते हैं, कई कई बार आपको सदस्यों को पूछा जा सकता है कि राजभाषा आयोग के कितने सदस्य रहे, तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इसमें 21 सदस्य रहे हैं, ठीक है। ये चीज आपको यहाँ ध्यान में रखना है। ओके, राजभाषा आयोग ओके है, किसी को कोई यहाँ पर कोई कंफ्यूजन? यही है आपका मेन जो टॉपिक है यहाँ का, यहाँ तक ठीक है, ज्यादा तेज तो नहीं हो रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं कुछ और चीजें यहाँ पर। ये तो हो गया राजभाषा आयोग देखना पहली चीज है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। दूसरा आता है 1955 में थे हम राजभाषा आयोग की में, है ना, और इस आयोग ने क्या किया, इस आयोग के कुछ सुझाव रहे। अब अन्य सुझाव कौन से आए यहाँ पर, अन्य सुझाव रहे। देखिए ये बोल रहा है कि जितनी भी हमारी प्रतियोगी परीक्षाएं रही ना, उसमें हिंदी का एक अनिवार्य प्रश्न पत्र रखा जाना चाहिए। मतलब भाषा के ज्ञान के लिए एक अनिवार्य प्रश्न पत्र होना चाहिए। जिस तरीके से आपने बीए में भी पढ़ा था ना हिंदी, सेकंड ईयर में आप देखते हैं एक सामान्य हिंदी आप पढ़ते हैं, तो ये कह रहे हैं कि अब जो है आपका एग्जाम भी क्या होना चाहिए, जो प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उसमें हिंदी एक अनिवार्य प्रश्न पत्र रखा जाएगा। तो ये भी एक सुझाव रहा इसमें। भारतीय भाषाओं में निकटता लाने का प्रयास किया जाना चाहिए, ठीक है, कि जो भारतीय भाषाएं रही हैं उनमें निकटता आए। और ये निकटता के लिए ही आपने देखा पीछे कि अहिंदी भाषी जो है वो कौन सी हिंदी सीखेंगे, वो सीखेंगे आपके जो दक्षिण भारत की जो भाषाएं हैं विशेषकर, क्योंकि उन सब भाषाओं में से अगर एक सीख लेते हैं तो एटलीस्ट थोड़ा बहुत क्या हो जाएगा, निकटता आ सकती है। फिर आगे ये क्या कह रहे हैं, अखिल भारतीय लिपि के रूप में देवनागरी को ही विकसित किया जाना चाहिए। तो लिपि तो क्या बोल रहे हैं, ये देवनागरी ही होनी चाहिए, ठीक है, इसको याद रखना। फिर उच्च न्यायालयों में क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग होना चाहिए, ये एक इसमें इंपॉर्टेंट बात थी, है ना, लेकिन इस बात को स्वीकार बाद में नहीं किया गया। हम देखेंगे इसमें से कि कौन-कौन सी चीजें इसमें। फिर इसके बाद जो है राजभाषा समिति भी बनी, ठीक है, ये तो आयोग बन गया, आयोग ने अपने सुझाव रखे। फिर इसके लिए क्या बनी, एक राजभाषा संसदीय समिति बनी, ठीक है, फिर उसने इन सुझावों पर गौर किया, ठीक है, तो हम देखेंगे कि वहां पर कौन सी एक्सेप्ट हुई, कौन सी निग्लेक्ट हुई। तो यहां पर ये कह रहे हैं कि जो आपका उच्च न्यायालय में जो भी क्षेत्रीय जो भी निर्णय हो, जो भी चीजें हो, वो क्या होनी चाहिए, आपकी क्षेत्रीय भाषाओं में होनी चाहिए। फिर लास्ट आता है हिंदी के विकास का दायित्व जो है वो सरकार के, सरकार को एक प्रशासकीय इकाई पर डालना चाहिए। मतलब सरकार ये खुद तय करेगी कौन सा मंत्रालय, कौन सा विभाग जो है वो इस हिंदी के विकास क्रम की को, ज़िम्मेदारी को संभाले। तो ये भी इसमें एक सुझाव दिया गया था। तो ये लगभग चार पाँच या सात आठ जितने भी सुझाव रहे, इनको आप थोड़ा सा याद रखिएगा, ज्यादा नहीं है ये देखना, बिल्कुल एक एक करके अगर आप अच्छे तरीके से सिलसिलेवार करके इसको याद रखेंगे तो मैं समझता हूं आपको ये आसानी से याद हो जाएंगे। जैसे एक तो आपने खुद एग्जाम देना है, चौदह वर्ष तक के बच्चों को हिंदी सिखानी है, ठीक है, और हिंदी भाषी राज्यों में की जो एक भाषा में सीखनी है, खासकर जो आपके दक्षिण भारत की हिंदी है, ठीक है, लिपि कौन सी होगी, पूरे भारतवर्ष में जो है देवनागरी को ही अपनाया जाना चाहिए। और सरकार जो आपका क्या करेगी, उच्च न्यायालय में जो है हमारी भाषा कौन सी होनी चाहिए, वो क्षेत्रीय भाषा होनी चाहिए। ये ऐसे कुछ सुझाव है राजभाषा आयोग के। प्रश्न आपको ऐसे ही पूछेगा, देखना मैं बार बार कह रहा हूं, प्रश्न आपको ऐसे ही पूछा जा सकता है कि आपको चार पांच पंक्तियां रहेंगी, कई बार छह पंक्तियां भी पूछ लेते हैं, देखना उनमें से आपको सारी की सारी देखनी है कि उनमें से कौन सा सुझाव इसमें था और कौन सा सुझाव जो है वो इसमें नहीं रहा। यस संगीता,
वर्तनी अ, शुद्ध है या ऐसे ही लिखा जाता है?
कौन सा?
उच्च न्यायालय में क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग किया जाना चाहिए, आपने जो सेकंड लास्ट पॉइंट बताया।
एक मिनट एक मिनट, न्यायालय नहीं नहीं नहीं, न्यायालय ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा। हाँ सही सही बात है, ठीक है ठीक है ठीक है, गुड। हाँ न्यायालय जो है वो न्याय अल्य, न्याय प्लस आलय है ना, ये हो गया ना, न्याय और आलय। तो यहां पर क्या हो जाएगा, बाकी तो वैसे ही रह जाएंगे। देखिए य में अ लग जाएगा तो ये आ हो जाता है, बाकी वैसा ही रहेगा आगे। हाँ ठीक है, ये पर एक एक या लगाना भूल गया मैं, ठीक है। चलिए आगे मिल जाएगी आपको इसकी शुद्ध वर्तनी, है ना, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्या देखिए, ये तो राजभाषा आयोग के सुझाव हो गए, ये थे इसके आठ नौ सुझाव, इनको याद रखिए आपने नोट्स में, इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से याद रखिए, क्योंकि यहां से प्रश्न जो है वो पहले भी पूछा गया है और आगे भी पूछे जाने की संभावना बनी रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है संसदीय राजभाषा समिति, ठीक है, संसदीय राजभाषा समिति। अब यहां पर ये क्या कह रहे हैं देखना, इसको सिंपली संयुक्त संसदीय समिति भी कहा कह सकते हैं आप, ठीक है। यहां पर क्या लिखा है देखिए कि राजभाषा आयोग द्वारा दिए गए सुझावों का परीक्षण करने का जिम्मा संसद की राजभाषा समिति को सौंपा गया। अब देखिए राजभाषा आयोग ने क्या किए, जो सुझाव दिए उनको क्या किया जाए, उन पर गौर करने का जो जिम्मा दिया गया, ठीक है, ये किसको दिया गया है ना, या कि उसका परीक्षण करें, ठीक है, या फिर समीक्षा करने का जो जिम्मा मिला ये संसद की राजभाषा समिति या जिसको हम संसदीय समिति कहते हैं, इसको सौंपा गया। तो ये कब बनी? उन्नीस सौ सत्तावन में गठित इस संसदीय समिति में कुल कितने सदस्य थे? तीस सदस्य थे, और जिनमें बीस लोकसभा और दस जो है राज्यसभा के सदस्य रहे। ये चीज आपको याद रख लेनी है कि संसदीय समिति का गठन उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। और इस समिति ने उन्नीस सौ उनसठ में अपने सुझाव फिर प्रस्तुत किए, ठीक है। इसकी अध्यक्षता किसने की? ये की थी गोविंद बल्लभ पंत ने। अब ध्यान रख लेना है, पहले कौन आया आपका? बीजी खैर, ये नाम आया। लेकिन उससे भी पहले आपको याद रख लेना है कि जो राजभाषा शब्द की बात की वो किसने की? राजागोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, ठीक है। एंड उससे भी पहले राजभाषा का दर्जा बनाने की जो मांग किसने रखी? ये रखी गोपाल स्वामी अयंगर ने, ठीक है। ये नाम आपको अब पता होना चाहिए। अयंगर सबसे पहले, राजगोपालाचारी भी उसके साथ ही, फिर बीजी खैर उसके बाद, फिर बीजी खैर के बाद अब आ गया गोविंद वल्लभ पंत, जिसने संसदीय समिति की अध्यक्षता की, जो 30 सदस्य आपकी समिति रही, ठीक है। और इस समिति ने क्या किया, उन्नीस सौ उनसठ में फिर अपने सुझाव प्रस्तुत किए, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। देखिए एक एक चीज इसमें बिल्कुल क्रम से ही है, कोई ज्यादा इधर उधर नहीं पूछा, मतलब आपको भटकाया गया है। पहली चीज क्या थी, आप चाहे तो इसको पांडे वाली बुक से भी देख सकते हैं, आप चाहे तो दृष्टि वाली बुक से भी देख सकते हैं, आप चाहे तो किसी अन्य बुक से भी देख सकते हैं, है ना। तो महत्वपूर्ण है देखना ये चीजें, इनको आप याद रखिएगा। पहले पहल क्या बना, राजभाषा आयोग बना। फिर राजभाषा आयोग ने अपने सुझाव प्रस्तुत किए, सात आठ सुझाव। उसके बाद जो है एक समिति बनाई गई कि वो उस पर क्या करे, उनकी जो राजभाषा आयोग की जितनी भी सिफारिशें रही हैं वो उनको क्या करे, उनको समीक्षा करे कि क्या उसमें ठीक है, क्या सही है, क्या गलत है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। तो इस समिति में कितने सदस्य थे? तीस सदस्य, बीस लोकसभा, दस राज्यसभा। अध्यक्षता गोविंद वल्लभ पंत ने। कब सुझाव प्रस्तुत किए? 1959 में। आप एक एक लाइन का एक एक प्रश्न बना लीजिए, ऊपर लिख दीजिए संसदीय राजभाषा समिति वन लाइनर। वन लाइनर से आपको क्या होता है कि ज्यादा अच्छे तरीके से याद, इजीली याद हो जाते हैं, बिना किसी उसके लिखने आपने ये, बिना किसी ऑप्शंस के। खुद ही क्वेश्चन बना लिया, खुद ही तैयार कर लिया, बस आपका काम यहाँ पर हो गया, ठीक है। और ज्यादातर आप देखेंगे हिंदी के एग्जाम में लगभग 50% तो वन लाइनर से ही काम चल पड़ता है, ठीक है, बशर्ते वो आपने बिल्कुल डिटेल में एक एक चीज को लेकर के बनाए हो तो, ठीक है। नेक्स्ट क्या कहता है देखिए, कर्मचारी जो है, पहले जो इसका सुझाव रहा, कार्य साधक हिंदी ज्ञान प्राप्त करने तक अंग्रेजी में ही कार्य करते रहेंगे। पहली चीज इसमें यह थी कि जो भी सरकारी कर्मचारी हैं वो क्या करेंगे कि जब तक वो हिंदी सीख नहीं लेते, ठीक है, तब तक वो क्या करेंगे, अंग्रेजी में ही कार्य करते रहेंगे। ये पहला सुझाव दिया संसदीय अध्यक्ष, संसदीय जो समिति रही, ठीक है। तो ये था आपका कार्य साधक हिंदी ज्ञान प्राप्त करने तक क्या होनी चाहिए, अंग्रेजी। दूसरा क्या आया कि 45 वर्ष की आयु से ऊपर के जो सरकारी कर्मचारी है ना, उनको हिंदी के प्रशिक्षण में छूट दी जाए। ये इसका दूसरा सुझाव था कि अगर कोई 45 वर्ष से ऊपर का सरकारी कर्मचारी है तो उसका, उसको जो है हिंदी के प्रशिक्षण में छूट मिलनी चाहिए। ये इसका दूसरा सुझाव रहा। इंपॉर्टेंट सुझाव है देखना, इसको भी याद रखिएगा। दो चीजें हो गई सरकारी कर्मचारियों से रिलेटेड। अब तीसरी क्या आती है, उच्च न्यायालय के बारे में भी इसने कहा। उच्च न्यायालयों के निर्णयों, यहां देखिए ठीक लिखा है यहां पर संगीता मैम, यहां ठीक हो गया ना।
उच्च न्यायालयों के निर्णय एवं आदेशों इत्यादि को अंग्रेजी में ही रखा जाना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट था। देखिए पीछे हमने क्या मांग की, पीछे हमने देखा कि वो क्षेत्रीय भाषा में होना चाहिए जो राजभाषा आयोग कहता था, लेकिन ये कह रहा है कि राजभाषा जो हमारा मतलब जो आपकी उच्च न्यायालय है, है ना, वहां पर क्या होनी चाहिए, वहां पर जो है अंग्रेजी को ही रखा जाना चाहिए। ये था संसदीय समिति का सुझाव। फिर देखिए आगे क्या कह रहा है कि केंद्रीय सेवाओं में परीक्षाओं के माध्यम के रूप में अंग्रेजी को ही रखा जाए। अब ये कह रहे हैं कि जो केंद्र की है, है ना, जैसे सेंटर की जितनी भी हमारी परीक्षाएं होती हैं देखना, उसमें ये क्या कह रहा है कि उसमें जो माध्यम होना चाहिए वो अंग्रेजी ही रखा जाना चाहिए। इस बात को ध्यान रखिएगा, है ना। फिर 1965 के बाद ये हिंदी को प्रधान भाषा हो जाए, मतलब 1965 के बाद ये बोल रहे हैं कि तब तक ये सारी चीजें चलती रहनी चाहिए, लेकिन 1965 के बाद क्या होना चाहिए, 1965 के बाद हिंदी प्रधान भाषा होगी। ठीक है, ये चीज आपको यहां पर ध्यान रखनी है। तो ये थे इसके कुछ एक मुख्य मुख्य सुझाव संसदीय राजभाषा समिति। तो इसने अपने कितने सुझाव रखे देखिए, एक ये हो गया, दूसरा यहां पर ये वाला हो गया, तीसरा जो है उच्च न्यायालय से संबंधित हो गया, चौथा जो है केंद्रीय सेवाओं की परीक्षाओं से संबंधित हो गया, पांचवा जो है आपका हिंदी को प्रधान भाषा बनाने से संबंधित हो गया। तो ये प्रश्न आपको ऐसे पूछा जा सकता है देखना कि संसदीय समिति ने कब तक हिंदी को प्रधान भाषा बनाने का जो है सुझाव प्रस्तुत किया, तो 1965 तक। समझ में आ गई बात यहां तक? वैसे तो इजी है, यहां पर कोई ज्यादा आपको नहीं होना चाहिए मुश्किलात, बस ये याद रखने पड़ेंगे अब। ये अब आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सी चीज जो है वो किसके अंतर्गत आती है। ठीक हो गया। वैसे तो सारी ही चीजें देखिए पीछे वाली है ना, अंग्रेजी तब तक सीखते, तो ये ऑब्वियस सी बात है कि एकदम से तो नहीं सीख पाएंगे ना, कि जब तक वो हिंदी नहीं सीख लेते तब तक अंग्रेजी में ही कार्य होंगे, और 45 वर्ष के ऊपर से लोगों के लिए छूट हो जाएगी। फिर उच्च न्यायालय में जो अंग्रेजी में ही होगा कार्य, केंद्रीय सेवाओं की परीक्षा भी अंग्रेजी में इन्होंने रखी है ना, और 1965 के बाद हिंदी को प्रधान भाषा बनाया संसदीय राजभाषा समिति ने। ये ये जो है अपने सुझाव जो है वो प्रस्तुत किए थे। ठीक है, ओके हो गया यहां तक? मुश्किल तो नहीं लग रहा है बहुत कि वो क्या रहा है? हम्म, चुप हो गए सारे लोग। जगदम्बा ठीक है,
ठीक है सर जी।
चलिए ठीक है, पता नहीं नाराजगी तो नहीं हो गई मुझसे कुछ। अब देखिए जब ये दो क्या हो गया, दो चीजें बनी, पहले वाली आपका राजभाषा आयोग भी हुआ, राजभाषा जो आपकी संसदीय समिति भी बनी। उसके बाद इन दोनों सिफारिशों पर राष्ट्रपति ने अपने कुछ आदेश दिए। अब देखिए, पहले पहल भी राष्ट्रपति का आदेश था 1955 में। अब 1955 के बाद यहाँ पर राष्ट्रपति का आदेश उसके बाद फिर से आया, जब राजभाषा जो संसदीय समिति भी बनी उसने भी अपने सुझाव जो है वो रखे। ठीक है, फिर राजभाषा समिति के बाद जो है राष्ट्रपति ने कुछ अपने आदेश रखे। उनमें देखिए पहली चीज क्या है कि जो 45 से कम उम्र वाले कर्मचारी हैं उनके लिए हिंदी प्रशिक्षण अनिवार्य कर दिया। ठीक है, इस सुझाव को मान लिया गया। ठीक है, और परीक्षाओं का माध्यम अंग्रेजी ही यहां पर रखा। शिक्षा मंत्रालय हिंदी के प्रचार की व्यवस्था करे। देखिए किसको दिया ये जिम्मा, शिक्षा मंत्रालय को। राजकाज में हिंदी के प्रगामी प्रयोग के लिए गृह मंत्रालय योजना तैयार करे। तो प्लानिंग बनाने का काम किसको रखा, ये रखा आपका इनको, गृह मंत्रालय को। ठीक है, फिर संयुक्त संसदीय समिति के सुझावों पर ध्यान देते हुए राष्ट्रपति ने दो स्थायी आयोगों की स्थापना की। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहां पर, बाकी चीजें ऊपर की आप याद रखें या ना रखें, लेकिन इस बात को आपको जरूर याद रखना है कि जो आपका राष्ट्रपति ने दो आदेश जो प्रस्तुत किए, ठीक है, ये कौन सा था कि जो दो स्थायी आयोग हैं उनकी स्थापना की जानी चाहिए। और ये स्थायी आयोग कौन-कौन से थे, एक था विधायी आयोग और एक था वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग। ये दोनों ही 1961 में स्थापित हुए। ठीक है, इन चीजों को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। विधि मंत्रालय के द्वारा जो है आपका कौन सा होगा, विधि आयोग, और जो आपका शिक्षा मंत्रालय के द्वारा आपका कौन सी रहेगी, वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग का जो ये सिफारिश की बात यहाँ पर करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि जो आपका विधायी आयोग है, देखिए ये क्या करेगा, जो आपके विधि कोष का निर्माण करेगा। विधि कोष मतलब कानून से संबंधित जो भी चीजें रहेंगी, ठीक है, उस क्षेत्र में। ठीक है, ताकि आपको जो सिंपल सी बात याद रखना है देखना कि जो आपका कि जो विधि से संबंधित जो भी शब्द हैं वो हिंदी में अनुवादित सही तरीके से हो सकें, इसलिए जो है विधायी आयोग को बनाया गया कि जो आप जैसे हमने पीछे बात की थी ना, जो आपके कानून से, कानून यानी कि आपका न्यायालय से संबंधित, ठीक है, तो इसलिए जो है विधायी आयोग की बात की गई कि ऐसा या आयोग बनाया जाए जिससे क्या हो जाए कि जो आपका विधि यानी कि कानून से संबंधित जो आपके शब्द हैं, ठीक है, वो अच्छे तरीके से अनुदित फिर हो जाए। ठीक है, तो ये चीज रहेगा आपका विधायी आयोग 1961। प्रश्न आपको ऐसे पूछा जा सकता है देखना कि ये कब बना। ठीक है, वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली आयोग, इसको भी यहाँ पर आपने याद रख लेना है और इसका जिम्मा जो है वो शिक्षा मंत्रालय को दिया। ठीक है, तो ये भी आपको याद रख लेना 1961।
तो यही थे आपके यहाँ पर देखना कि जो मुख्य मुख्य बातें हैं जो इस सिफारिश के बाद राष्ट्रपति ने दो आदेश प्रस्तुत किए। हालाँकि आदेश तो ज्यादा रहे, लेकिन यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है ये जो आपके दो आयोग बनाए गए, विधायी आयोग और तकनीकी शब्दावली आयोग, राष्ट्रपति के आदेशों के बाद। ठीक है, ये था आपका देखिए तीसरा चरण इसका। पहला चरण क्या था प्रगति का, वो था राजभाषा आयोग, दूसरा था संसदीय समिति, तीसरा था आपका जो आपका राष्ट्रपति के आदेश। ठीक है, इन बातों को आपने यहाँ पर याद रखना है, यहाँ तक। ठीक है, इसके बाद आगे थोड़ा सा कुछ और देखते हैं। आगे क्या है देखिए, इसमें यह कह रहा है कि राजभाषा अधिनियम बना। फिर अब यहाँ पर दो आयोग भी बना लिए गए, वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली को लेकर के भी, एंड हमारी जो विधि आयोग भी, या कानून से संबंधित जो चीजें रही या न्यायालय से संबंधित चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए। ठीक है, अब आता है देखिए आपका राजभाषा अधिनियम। यह अधिनियम अहिंदी भाषी राज्यों को यह आश्वासन देते हुए बनाया गया था कि हिंदी को एकमात्र राजभाषा बनाए जाने से पहले अहिंदी क्षेत्रों की सहमति ली जाएगी, और इस अधिनियम के प्रावधान जो है वो निम्नलिखित हैं। अब यहाँ पर इस चीज को आपने शायद थोड़ा सा आप थोड़ा सा अजीब सा लगेगा ये, इसको देखिए, इसको सुनना कैसे आपको। ये जो राजभाषा अधिनियम था ना, ये क्या कह रहा है कि जो आपके संविधान रहा है देखना, उसमें जो भी आपके उपबंध रहे हैं उनके अनुसार एक चीज रही कि 1965 में क्या हुआ कि हिंदी को जो है भारत की एकमात्र राजभाषा जो बनाया जाना था। ठीक है, क्योंकि सारे जो प्रयास थे वो तो इसी के चल इसी के लिए हो रहे थे कि हिंदी क्या होनी चाहिए हमारी, कि हिंदी राजभाषा होनी चाहिए। ठीक है, लेकिन ऐसे में जो आपके और हिंदी भाषी जो क्षेत्र थे ना, उनमें से खासकर जो आपका ये जो पश्चिम बंगाल हो गया, तमिलनाडु हो गया, ठीक है, यहाँ पर क्या हो गया कि यहाँ पर जो है हिंदी विरोधी आंदोलन चलने शुरू हो गए। क्यों? क्योंकि ये लोग जो है हिंदी उतने ज्यादा नहीं जानते थे और दूसरा ये अंग्रेजी वगैरह का प्रसार यहाँ पर ज्यादा था। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में जो हमारे उस वक्त के प्रधानमंत्री रहे देखना पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, उन्होंने क्या किया कि उन्होंने अहिंदी भाषी क्षेत्रों को ये आश्वासन दिया कि हम एकदम से हिंदी को नहीं कर देंगे लागू कि हिंदी ही राजभाषा होगी। ठीक है, हम ऐसा करेंगे कि जब तक अहिंदी क्षेत्रों की जो सहमति नहीं होगी तब तक जो है हिंदी राजभाषा एकदम से नहीं बना लिया जाएगा। और इसी आश्वासन के चलते ही हम देखते हैं कि आज तक जो है फिर वो आश्वासन आश्वासन ही रहा और हिंदी जो अभी भी टोटली जो है वो नहीं बन पाई है राजभाषा। ठीक है, इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि अहिंदी भाषी राज्यों ने क्या किया, उस वक्त हिंदी का विरोध किया कि एकदम से जो है इसको नहीं लागू किया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है। और उसके बाद जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये बात कही कि उसके बाद जो है क्या है, हिंदी को एकमात्र भाषा तभी स्वीकार किया जाएगा जब अहिंदी क्षेत्रों की उसमें क्या हो जाएगी, सहमति हो जाएगी, ठीक है। और फिर एक नया अधिनियम बनाया गया और उस अधिनियम के ही हम राजभाषा अधिनियम कहते हैं। और यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि ये उन्नीस सौ सड़सठ में फिर संशोधित भी हुआ और इस अधिनियम के जो प्रावधान रहे हैं वो कौन-कौन से रहे, ये प्रावधान रहे यहाँ पर देखिए कि 26 जनवरी 1955 के बाद हिंदी के अतिरिक्त अंग्रेजी का जो प्रयोग है वो चलता रहेगा। 55 नहीं होना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर पैंसठ होना चाहिए, ठीक है। इसको ठीक करिएगा, ये ठीक कर लेना है ना, क्योंकि ये तो तिरसठ में तो बन रहा है, ठीक है। तो 26 जनवरी 1965 के बाद हिंदी के अतिरिक्त अंग्रेजी का प्रयोग चलता रहेगा, ठीक है। इसको आपने याद रख लेना है। पहला जो इसका प्रावधान रहा इसमें कि भाई 26 जनवरी 1965 के बाद हिंदी के अतिरिक्त अंग्रेजी में अभी भी चलता रहेगा। हालांकि पीछे हमने क्या देखा, पीछे हमने देखा था कि 1965 के बाद हिंदी प्रधान भाषा हो जाएगी, लेकिन अंग्रेजी का प्रयोग जो है वो चलता ही रहेगा सहायक भाषा के तौर पर। लेकिन आज हम सहायक देखते हैं हिंदी हो गई है, ठीक है। दूसरा क्या रहा राजभाषा अधिनियम, ये कहता है कि उच्च न्यायालयों के निर्माण में, सॉरी, उच्च न्यायालयों के निर्णय में, यहां भी देखिए ना न्यायालय, उच्च न्यायालयों के निर्णयों में हिंदी या किसी राज्य स्तरीय राजभाषा का प्रयोग किया जा सकेगा। अब यहां पर जो है उस मांग को थोड़ा सा हम देखते हैं कि फुलफिल कर दिया गया जो हमने पहले मांग उठाई थी। इसमें देखना कि जो आपके ये क्या रहेगा, आपका जो उच्च न्यायालय हो गया उसके निर्णय किसमें रहेंगे, हिंदी में रहेंगे या फिर किसी क्षेत्रीय राजभाषा का प्रयोग इसमें किया जा सकेगा, ठीक है। ये क्या रहा, ये रहा आपका राजभाषा अधिनियम का दूसरा जो प्रावधान। तीसरी चीज इसमें क्या है देखना, संघ के जो भी संकल्प हैं, जो भी अधिसूचनाएं हैं, जो भी विज्ञापन, दस्तावेज इत्यादि रहेंगे वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं में जारी किए जाएंगे। तो यहां पर ये क्या कहते हैं कि जितने भी आपके केंद्र से संबंधित या संघ से संबंधित जो भी चीजें हैं राज्य और हमारे सेंटर से, ठीक है, उस दोनों उन दोनों में क्या चीजें रहेंगी, उन दोनों में जो है, उन दोनों में आपको याद रख लेना है कि ये क्या रहेगा, है ना, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही, चाहे कोई भी सूचना देनी हो, चाहे कोई विज्ञापन हो, है ना, उसमें ये रहेगा। फिर चौथा जो आता है इसमें सुझाव देखिए, जब तक अहिंदी भाषी राज्य अंग्रेजी को समाप्त करने का संकल्प ना ले लें तब तक अंग्रेजी का प्रयोग चलता रहेगा। तो ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं, ठीक है, कि जो अहिंदी भाषी राज्य हो वो अंग्रेजी को समाप्त करने का संकल्प करेंगे, ठीक है, तो ऐसा नहीं हुआ। और आज भी आप देखते हैं बहुत सारे हमारे राज्य ऐसे हैं जो अहिंदी भाषी राज्य हैं और अंग्रेजी को ही अपना मतलब कामकाज की बात भी रखते हैं कामकाज के लिए, ठीक है। तो इस बात को आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। आज आज तो हम यही देखते हैं कि हिंदी जो है वो दूसरे नंबर पर है, अंग्रेजी ही हमारे सरकारी कार्यालय वगैरह में ज्यादा प्रयुक्त हो रही है, ठीक है।
तो ये कुछ एक सुझाव रहे इसमें राजभाषा अधिनियम में, इनको आप यहाँ पर याद रखिएगा। पहला हो गया कि 26 जनवरी 1965 के बाद हिंदी के अतिरिक्त अंग्रेजी का प्रयोग, फिर न्यायालय में, फिर आपके जितनी भी सूचनाएं रहेंगी संघ की वो हिंदी अंग्रेजी दोनों में होनी चाहिए। फिर जब तक हिंदी भाषी राज्य जो है वो क्या ना कर लें, अंग्रेजी को समाप्त करने का संकल्प नहीं ले लेते, तब तक जो है वो क्या रहेगा, हिंदी अंग्रेजी का ही प्रयोग जो है वो चलता रहेगा। ये थे आपके राजभाषा अधिनियम उन्नीस जो उन्नीस सौ सड़सठ में फिर संशोधित हुआ, इसमें बदलाव रखे गए। फिर बना आपके पास राजभाषा संकल्प इसके बाद। अब ये जो राजभाषा संकल्प था ये कब बना? 1968 में। थक तो नहीं गए, ज्यादा तो नहीं हो गया कि इतने सारे कैसे याद रखे जाएं? आगे बढ़ना है या फिर यहीं पर आज खत्म करें? चलिए इसको देख लेते हैं, राजभाषा संकल्प देख लेते हैं कि हमने संकल्प क्या लिया फिर उसके बाद। ठीक है, ये आपको याद रख लेना है। इसको कर लेते हैं, फिर उसके बाद दूसरी चीजें देखते हैं कि आगे क्या करना है। तो यहां पर है राजभाषा संकल्प। राजभाषा संकल्प 1968। एक एक चीज देखिए पहले से एक बार फिर से, तभी ज्यादा अच्छे से याद रहेगा। देखिए पहले क्या बना, राजभाषा आयोग बना, ठीक है, ये पहली चीज हो गई। दूसरा क्या बना, संसदीय समिति बनी। पर इससे भी पहले आपको याद क्या रख लेना है, राष्ट्रपति का आदेश। ठीक है, राष्ट्रपति ने आदेश क्या दिए थे, यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है कि 1955 में उन्होंने आदेश जारी किया कि जितना संभव हो सके हमें क्या करना चाहिए, जनता के साथ जो है वो पत्र व्यवहार और प्रशासनिक कार्यों के लिए जो है वो हमें हिंदी का ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। लेकिन आपको याद ये रखना है कि जो राष्ट्रपति ने आदेश दिया था, शायद वो मैंने पहले पहल आपको बताई थी बात या नहीं बताई, एक बार फिर से देख लेता हूँ। कहाँ पर था rajbhasha hindi, एक मिनट, यहाँ पर मैंने आपको बताया। हाँ, ये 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 इस चीज को जरूर फॉलो करना है, देखना कि अंग्रेजी पाठ ही प्रमाणिक माना जाएगा। जैसे हम आज भी देखते हैं ना, आज भी हम देखते हैं कि जो आपको अंग्रेजी के साथ हिंदी को मान्यता तो है, लेकिन प्रमाणिक जो माना जाता है वो अंग्रेजी को ही माना जाता है। इस बात को जरूर फॉलो करना है आपने, देखना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, है ना। इस इसको ध्यान रखिएगा। ये शायद मैंने आपको पहले अच्छे से बताया था या नहीं बताया था, इसको जरूर फोकस करना क्योंकि यहां से प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, तो पहले पहल हो गया राजभाषा का आयोग के संदर्भ में राष्ट्रपति का आदेश। ठीक है, और आदेश क्या था कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाओं का प्रयोग होना चाहिए, लेकिन जो प्रमाणिक पाठ माना जाएगा वो किसका माना जाएगा, वो अंग्रेजी का माना जाएगा। दूसरा आया राजभाषा आयोग, ये कब बना, 1955 में ही। फिर संसदीय समिति उन्नीस सौ सत्तावन, और जिसने उन्नीस सौ उनसठ में अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। फिर उसके बाद राजभाषा जो आपका आयोग रहा देखना और संसदीय समिति रही। इन दोनों की सिफारिश से राष्ट्रपति ने फिर से कुछ आदेश जारी कर दिए, ठीक है। और उन आदेशों में दो आपके क्या बने, विधायी आयोग बने और आपका एक जो वैज्ञानिक व तकनीकी शब्दावली, ठीक है, आयोग, ये भी बना एक आपका तकनीकी शब्दावली आयोग, ये रहे 1961 में, ठीक है, ये भी 1961 में, ये फिर आपका उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है, ये आपका 1955 में। फिर इसके बाद क्या बनता है, अब देखिए, इसके बाद आपका बना राजभाषा अधिनियम, ठीक है। अधिनियम कब हुआ, ये हुआ आपके उन्नीस सौ सड़सठ तक, या तिरसठ लिखेंगे आप इसको, है ना, उन्नीस सौ तिरसठ, ठीक है। एंड फिर उसके बाद सड़सठ में संशोधित रहा और अड़सठ में फिर संकल्प लिया गया। अब यहां पर हम देखते हैं कि कौन-कौन से संकल्प जो हैं वो इसमें रखे गए। पहली चीज है देखिए, उन्नीस सौ सड़सठ में संशोधन के बाद जहां एक ओर अहिंदी भाषी राज्यों की चिंता समाप्त हुई, तो दूसरी ओर हिंदी भाषियों की चिंता बढ़ रही थी। तो स्वाभाविक सी बात है, अब हिंदी भाषियों को ये डर सताने लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि हिंदी राजभाषा बने ही ना, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में, क्योंकि वो तो एकमात्र हिंदी उसे ही बनाना चाहते थे ना राजभाषा, तो इस कठिन घड़ी में क्या हुआ कि संसद के दोनों सदनों में एक संकल्प पारित किया गया जिसमें मुख्य बातें जो है वो निम्नलिखित थी। तो अब देखिए संकल्प आपको समझ आ गया कि ये राजभाषा संकल्प क्या है। राजभाषा संकल्प तब हुआ जब पहले क्या था, पहले हिंदी भाषी जो अहिंदी भाषी राज्य थे उनको चिंता हुई कि कहीं हमारी जो अपनी जो एक तो हम क्षेत्रीय बोलते हैं, दूसरा हमारा जो अंग्रेजी वगैरह का जो कार्यकार है कार्य है, ठीक है, फिर हमें एकदम से हिंदी सीखनी पड़ जाएगी तो वो एक मतलब मुश्किल कार्य हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पर ध्यान रख लेना है कि जो आपके, ठीक है, ये आ, मतलब जो जो भी काम है वो क्या होने चाहिए, एकदम से नहीं होने चाहिए, धीरे-धीरे होना चाहिए हिंदी का काम, ठीक है। तो यही चीज अब हिंदी वालों को सताने लग गई कि अब उनको जो है वो बोल दिया गया कि ठीक है तुम जब तक नहीं मानते, अगर वो माने ही ना कभी, ठीक है, तो क्या होगा, हिंदी तो बन ही नहीं पाएगी, तो अब इनकी स्थिति ऐसी होगी, ठीक है। तो ऐसी कठिन घड़ी में ये क्या कह रहे हैं कि ऐसी आ, मतलब एक विकट परिस्थिति में क्या हुआ कि संसद के दोनों सदनों को, दोनों सदनों में एक संकल्प पारित किया गया जिसमें मुख्य चीजें रही जो निम्नलिखित हैं, ठीक है। तो यहां पर लिखी है, देखिए पहली चीज क्या लिखी है कि सरकार हिंदी के तीव्र विकास और प्रयोग के लिए एक व्यापक कार्यक्रम तैयार करेगी। मतलब हिंदी भाषियों को क्या कर दिया यहां पर, एक आश्वासन रहा कि सरकार क्या करेगी भाई, तीव्र विकास और प्रयोग के लिए व्यापक कार्यक्रम तैयार करेगी, और ये तीव्र विकास और कार्यक्रम शायद अभी भी नहीं हो पाए हैं, ठीक है। जिसकी प्रगति की रिपोर्ट प्रतिवर्ष संसद में प्रस्तुत भी की जाएगी। ये पहला इसमें था। तो पहली चीज तो हम यही कहते हैं ना कि हम बिल्कुल करेंगे भाई, तीव्र विकास करेंगे इसका, ठीक है। दूसरा क्या रहा फिर, भारत सरकार राज्यों को, राज्यों के सहयोग से त्रिभाषा सूत्र लागू करेगी। ये त्रिभाषा सूत्र क्या है, इसको आपने समझना है। देखिए त्रिभाषा सूत्र में आपको सिंपली याद रख लेना है कि इसमें क्या रहेगा, जैसे आपका कोई अहिंदी भाषिक क्षेत्र है, ठीक है, मान लीजिए कोई अहिंदी भाषी क्षेत्र है, उसमें क्या रहेगा देखना, अहिंदी भाषी जो आपका क्षेत्र है उसमें हिंदी और अंग्रेजी के अलावा हिंदी को क्या किया जाएगा, हिंदी का जो अध्ययन किया जाएगा। ये चीज आपको यहां पर ध्यान रख लेना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए अहिंदी भाषी है ना, तो उसको क्या करना पड़ेगा, अंग्रेजी एक उस वही अंग्रेजी तो वो जान ही रहा है, ठीक है, तभी वो अहिंदी भाषी है। और दूसरा क्या है, दूसरा अपनी उसकी क्षेत्रीय है, ये भाषाएं हैं। अहिंदी भाषी राज्य को क्या करना पड़ेगा, अब हिंदी को भी सीखना पड़ेगा, ठीक है। और जो हिंदी भाषी राज्य है इसको क्या करना पड़ेगा, इसको अंग्रेजी के साथ साथ तीसरी जो भाषा है ना वो एक और भाषा रहेगी, और वो विशेषकर कौन होगी, वो होगी आपकी कौन सी, जो आपकी दक्षिण भारत की कोई भाषा। समझ में आ रही बात? तो ये हो जाएगा आपका विशेषकर जो आपकी दक्षिण भारतीय भाषा होनी चाहिए। इसको ये क्या कहते हैं, इसी को ही हम त्रिभाषा सूत्र कहते हैं। समझ में आ गया त्रिभाषा सूत्र क्या हुआ? हम्म, त्रिभाषा सूत्र समझ में आ रहा है या नहीं? देखिए तीन भाषाएं हुई ना।
जी सर।
हाँ, जो अहिंदी भाषी हैं वो किसको सीखेंगे, हिंदी को सीखेंगे, लेकिन दो भाषाएं उनकी हो जाएंगी, तो दो ये, तीसरी हिंदी।
जी।
अब जो हिंदी भाषी हैं वो अंग्रेजी और हिंदी सीखेंगे, लेकिन साथ ही साथ जो है दक्षिण भारत की भी उन्हें एक भाषा जरूर सीखनी पड़ेगी जो तीसरी भाषा के तौर पर रहेगी। ये अनिवार्य कर दिया यहां पर इस संकल्प ने। इससे क्या हो जाएगा, हो जाना था कि इससे इन दोनों की ही चीजें पूरी हो जानी थी। हिंदी भाषा ने हिंदी सीख लेनी थी और हमने जो है कोई एक वहां की स्थानीय जो भाषा है उसको सीख लेना था, जो विशेषकर दक्षिण की रही, जहां से ज्यादातर मांग जो है वो अंग्रेजी के लिए, यानी कि एकदम से इसको खत्म न करने की जो मांग उठी थी, ठीक है। इस बात को आपने यहाँ पर ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट चीज क्या आती है देखिए, नेक्स्ट है कि केंद्रीय सेवा में, यहाँ पर सेका हो गया है, केंद्रीय सेवा होना है ना, केंद्रीय सेवा में भर्ती के लिए हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाएं आवश्यक। तो यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि अगर आपने सेंटर में कोई भी सेवाएं देनी है, ठीक है, तो उसके लिए आपने भर्ती लेनी है, तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही भाषाएं जो है वो जरूरी कर दी गई थी। ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी को ही माध्यम रखा था। तो यहाँ पर ये क्या कर रहा है कि दोनों ही भाषाएं जो है वो आवश्यक हो गई संकल्प में। तो संकल्प से आपको याद रख लेना कि अगर राजभाषा संकल्प से संबंधित आपको कोई भी प्रश्न पूछा जाता है तो वहां पर आपने देखना कि तारतम्य बिठाने की बात की गई है कि नहीं की गई है। क्या दोनों ही भाषाओं के साथ, ऐसा तो नहीं है कि किसी हिंदी के साथ पार्शियलिटी हो रही है या फिर अंग्रेजी के साथ पार्शियलिटी हो रही है या फिर आपकी क्षेत्रीय भाषाओं के साथ कोई पार्शियलिटी कर रहा है, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है कि जहां पर भी समन्वय बिठाने की बात की जाती है ना, अब देखिए यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाएं आवश्यक बोल रहा है ये, तो ये किसमें आ जाएगा, राजभाषा संकल्प में आ जाएगा, ठीक है। भारत सरकार राज्यों को सहयोग से त्रिभाषा सूत्र लागू करेगी, तो तीन भाषाएं हो जाएंगी, तो ये भी संकल्प में आ जाएगी। विकास की बात करेगा तो संकल्प में दोनों ही भाषाओं के ये व्यापक विकास की बात कर रहा है, ठीक है।
जिसकी प्रगति की रिपोर्ट पर प्रतिवर्ष संसद में रहेगी। सरकार जो है आठवीं अनुसूची में उल्लिखित सभी भाषाओं को समन्वित विकास के लिए कार्यक्रम तैयार करेगी। अब यहाँ पर देखिए इसने क्या बोला कि जितने भी हमारी आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं हैं ना, उन सभी में समन्वित विकास के कार्यक्रम को तैयार करेगी। ऐसा नहीं है कि किसी पर्टिकुलर एक भाषा को ज्यादा तवज्जो दिया जाएगा और दूसरी भाषा को जो है वो कम। ठीक है, I think इसमें रिकॉर्डिंग रुक गई थी, ऐसा क्यों हो गया? आवाज चली गई थी मेरी क्या बीच में?
आ रही थी सर।
आवाज तो आ रही थी सर।
अच्छा, रिकॉर्डिंग रुक गई एकदम से। चलिए, तो इसको याद रखिएगा आप, है ना। तो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाएं, मतलब समन्वय की बात करेगा तो राजभाषा संकल्प, क्योंकि ये किसी को भी क्या करेगा, मतलब यहां पर देखिए दोनों सदनों में एक संकल्प पारित करेगा जिसमें इन बातों को इस विकट घड़ी से निपटना था ना, तो इसलिए इस चीज को रखा गया। ओके, इस बात को याद रखिए। और आठवीं अनुसूची में शामिल जितनी भी भाषाएं रही हैं उन सब में क्या रहेगा, उन सब का एक समन्वित विकास होगा और उसके लिए कार्यक्रम तैयार भी होगा। और आज भी देखते हैं हम कि आज भले ही हमारे संविधान में कितनी जो भाषाएं रही हैं, 22 भाषाओं को जो है कार्यकारी या जिसको हम आधिकारिक भाषाओं के तौर पर मान्यता प्राप्त है। और इन्हीं 22 भाषाओं में क्या चीज है हम देखते हैं, इसमें आपका पूरा का पूरा जो भी पुरस्कार और सम्मान जो है वो इसमें बार, जैसे हम देखते हैं ना साहित्य अकादमी पुरस्कार वगैरह जो मिलते हैं, मतलब किसी भी क्षेत्र में किसी भी भाषा में अगर कोई उत्कृष्ट कार्य करता है तो उसको जो ये मतलब आपका सम्मान मिलता है। इसलिए हम कहते हैं कि ये समन्वित विकास के कार्यक्रम तैयार करता है जो आपका राजभाषा संकल्प हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे आपके राजभाषा संकल्प। अब अगर इतना ही करना है तो ठीक है, नहीं तो इसमें आगे अब बचता है राजभाषा नियम। राजभाषा नियम में कितने नियम थे? उसमें फिर 12 नियम थे। उन 12 नियमों में कुछ एक महत्वपूर्ण चीजें हैं जिसमें से सबसे जरूरी जो है वो है आपका ये जो पत्र व्यवहार के चलते जो इनका क्या किया गया, सरकारी जो कार्यालय रहे हैं, देखना केंद्रीय सरकारी कार्यालय, उनको हमने कितने भागों में विभक्त किया है? 3 भागों में विभक्त किया है, क श्रेणी, ख श्रेणी और ग श्रेणी के जो क्षेत्र हैं। ठीक है, अगर इसको अभी देखना है तो अभी देख लेंगे, अगर थक गए हैं तो फिर आप कह सकते हैं बोझ तो नहीं लग रहा है आज का टॉपिक, पर क्या करें, जो एग्जाम में आने वाली चीजें होती है ना वो बोझ ही लगती हैं, ऐसा है। हम्म,
नहीं सर, पढ़ना तो पड़ेगा।
पढ़ना तो पड़ेगा। हाँ, इसको बनाइए, नोट्स बनाना इसके अच्छे से, एंड मेरे हिसाब से छोटी-छोटी चीजें अब प्रश्न बना के देखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। प्रश्न बना के देखेंगे कैसे कि क्रमानुसार पहले लगा लिया, जैसे हमने बिल्कुल पहली शुरुआती स्लाइड में रखा था देखना, और उसके बाद दूसरी चीज क्या करनी है कि पहले पहल आप राष्ट्रपति के आदेशों को लेकर के 2-4 क्वेश्चन बना लीजिए कि राष्ट्रपति ने राजभाषा से संबंधित कौन-कौन से आदेश जो है वो रखें, तो इसमें मुख्य चीज नहीं आएगी। आपको इतना याद रख लेना है कि 1955 में उन्होंने आदेश जारी कर दिया कि जितना संभव हो सके हमें hindi bhasha aur इसका प्रयोग होना चाहिए, लेकिन जो आपका अंग्रेजी के साथ होना चाहिए, मतलब फिर दूसरी चीज़ यह कि अंग्रेजी को मान्यता मिलनी चाहिए, है ना, अंग्रेजी को नहीं, सॉरी, अंग्रेजी पाठ को मान्यता मिलनी चाहिए, ठीक है। और फिर राजभाषा आयोग बना, राजभाषा आयोग ने सात आठ जो अपनी सिफारिशें रखी उनको भी आपको याद रख लेना, जो उसने सुझाव दिए, ठीक है, कि एक पारिभाषिक शब्दावली का निर्माण होना चाहिए और जो अंतर्राष्ट्रीय शब्दावली है उसमें क्या होना चाहिए, उसमें आपको सिंपली कुछ एक फिर बदलाव होना चाहिए, लेकिन वो स्वीकार्य होनी चाहिए। और चौदह वर्ष तक सबको क्या मिलना चाहिए कि जो आपका हिंदी का ज्ञान करा देना चाहिए हमें। साथ ही साथ प्रतियोगी परीक्षाओं में हिंदी एक अनिवार्य रहेगी, ठीक है, ये भी रहेगा। लिपि हमारी क्या रहेगी, वो सर्वमान्य रहेगी और उच्च न्यायालय में क्षेत्रीय जो भाषा रही उसका प्रयोग होना चाहिए। लेकिन ये सारी चीजें तो पॉसिबल थी नहीं, कुछ कुछ चीजें इसमें मानी गई, कुछ नहीं मानी गई। फिर संसदीय समिति बनी, उसके बाद संसदीय समिति में आपको याद रख लेना है कि ये 1959 में रही, ठीक है, जिसने उन्नीस सौ उनसठ में अपना क्या किया देखना, उसने अपने जो सुझाव हैं वो आगे प्रस्तुत किए। तो उसमें सुझाव क्या दिया कि जो आपके सरकारी कर्मचारी हैं वो जब तक हिंदी वगैरह जो है नहीं सीख लेते, ठीक है, तब तक अंग्रेजी में ही काम करते रहेंगे, लेकिन 45 साल का अगर ऊपर से है तो फिर उसको छूट दे दी जाएगी, ये चीज रहेगी। और 1965 के बाद उन्होंने क्या बोला था कि हिंदी को जो है प्रधान भाषा बना लिया जाएगा। हालांकि इसमें कुछ और भी रहे कि न्यायालय से संबंधित जो है वो अंग्रेजी में ही रहेंगे, देखना वहां पर राजभाषा जो संसदीय समिति रही उसमें ये बोला गया, ठीक है। तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। फिर ऐसी ही सिफारिशों के बाद जो है वो राष्ट्रपति आए, इन्होंने फिर से उद्देश्य दिया, आदेश दिए दो, और उसमें दो क्या बन गए हमारे आयोग बन गए, राजभाषा आयोग या जिसको हम विधायी आयोग भी कहते हैं देखना, और एक आयोग बना आपका वैज्ञानिक एवं तकनीकी शब्दावली आयोग। ये दो आयोग रहे हैं, इनको आप साथ साथ में ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। मुझे लगता है बीच में आठ मिनट का मिसिंग हो गया है, आठ मिनट की रिकॉर्डिंग इसमें नहीं हुई, तो उस ओर मैंने भी ध्यान नहीं दिया और आप लोगों ने भी ध्यान नहीं दिया था, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, बीच में अगर कोई चीज आपको पता ना लगे रिकॉर्डिंग में तो फिर मुझे बता देना आपने। वैसे आपको इसमें सारी ही चीजें लिखी हुई हैं देखना, इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो मैंने आपको छोड़ी हो, ठीक है, इसी में ही मिल जाएगी पीपीटी में, कुछ भी नहीं करना है, एटलीस्ट पीपीटी को देख लीजिए, है ना, देख सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं देख सकते हैं तो फिर रिकॉर्डेड क्लास से आपको जितना मर्जी देखना है इसको देख लीजिए। ओके, आगे बढ़ूं या फिर कर दूं स्टॉप? अनीता? हम्म, वैसे राजभाषा नियम आपने कर लिया है देखना, उसमें कोई ज्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है, ये नियम आपने पहले से पढ़ के रखे हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बहुत है, चलिए कोई बात नहीं, कल करते हैं फिर।
सर बहुत है आज के लिए। हाँ जी सर वो है ना थोड़ा सर वो छोटे छोटे पॉइंट्स है ना तो सर लर्न करने होंगे पीछे ना मिलते जुलते ही हैं।
हाँ हाँ जी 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 हाँ, उनको देख लीजिए, तब इसको कल करेंगे। देखिए कल क्या चीजें रही, एक रहा आपका राजभाषा नियम, एक रहा आपके पास ये राजभाषा नियम के अंतर्गत इसका जो वर्गीकरण है, ये आपने पीजीटी में ऑलरेडी पढ़ के रखा है, ठीक है, ये वहीं से देख लेना, है ना।
हाँ जी।
एंड फिर उसके बाद बनता है आपके पास कि उसके बाद क्या रही स्थिति, जब ये सारी चीजें हो गई 1976 के बाद, नियम तो हो गया, लेकिन उसके बाद कौन-कौन सी चीजें रही, इनको हम कल देखेंगे, है ना। और इसमें आगे क्या हो जाता है आपका 1976 के बाद में ये चीजें, तो ये रहेगा आपका लास्ट तक जो मेन चीज है, बस इतना सा था।